हेलो गाइस, आज मैं आप लोगों को cystocele के बारे में बताने जा रही हूँ। cystocele का अदर नेम भी होता है, जैसे herniated bladder, dropped and fallen bladder. इसका हम आप लोगों को इंट्रोड्यूस करते हैं, इसे डिफिनेशन बताते हैं। A cystocele is also known as prolapsed, herniated bladder, droplet और fallen bladder. It is occurs when ligaments and muscles that hold the bladder up become stretched or weakness and allowing the bladder descent into the vagina canal. इसका मतलब क्या होता है, ब्लैडर के आसपास के जो मसल्स होते हैं, लिगामेंट्स होते हैं, वो क्या करते हैं, ब्लैडर को होल्ड करके रखते हैं। और इसमें इस स्थिति में क्या होता है, cystocele के ये में क्या होता है कि ये जो ब्लैडर के आसपास के मसल्स और लिगामेंट होते हैं वो वीक हो जाते हैं, जिसके कारण ब्लैडर जो है वो धीरे धीरे वेजाइना के थ्रू बाहर निकल जाता है। इसके स्टेजेस तीन स्टेजेस होते हैं। पहला स्टेज माइल्ड स्टेज। पहला स्टेज क्या आता है, mild stage. The bladder droplet only a short way into the vagina. इसमें क्या होता है, ब्ला-, ब्लैडर जो है ड्रॉपलेट होके वेजाइना के पहले कुछ पहले ही आता है, वेजाइना के बाहर नहीं निकलता है। और सेकेंड स्टेज में क्या होता है, moderate. When bladder droplets the level of vagina opening. इसमें क्या होता है, वेजाइना ओपनिंग तक ही ये ब्लैडर होता है, ड्रॉपलेट आउट होके बाहर निकलता है। थर्ड स्टेज में क्या होता है, severe. When the bladder bulge out from vagina opening. इसमें क्या होता है, ये ब्लैडर जो है वेजाइना ओपनिंग के बाहर निकल जाता है। इसे हम लोग बोलेंगे थर्ड स्टेज में, इसको सीवियर बोलेंगे। अगर हम लोग इस स्टेज में अगर उस पेशेंट को अच्छा से रिकवरी करने के लिए उसको दिखाएँ नहीं तो ये बहुत, इससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम ही हो सकता है, किडनी फेल भी हो सकता है या बहुत सारे इसमें प्रॉब्लम हो सकता है। अब हम लोग क्या देखेंगे, causes and risk factor. Frequent vagina birth में involve stretching muscles of the floor of the pelvis. इसमें क्या होगा, वेजाइनल मतलब जो बर्थ होता है उस टाइम क्या होगा, यहाँ के मसल्स वो वीक हो जाएँगे, जिसके कारण भी ये ब्लैडर जो है बल्ज आउट हो सकता है। Family history of prolapse of uterus, bladder and rectum. अगर किसी फैमिली को पहले से प्रोलैप्स ऑफ यूट्रस हो, ब्लैड, ब्लैडर एंड रेक्टम में कोई प्रॉब्लम हो, तो इसके कारण भी ये cystocele हो सकता है। Intense physical activity includes of lifting of heavy object. अगर कोई मतलब जो पेशेंट है कोई मतलब हेवी चीज़ हो जाता है, फिजिकल एक्टिविटी कुछ ज़्यादा करता है, हेवी वर्क करता है, तो उसके कारण भी यहाँ के मसल्स को क्या है, लिगामेंट जो है वो लूज हो जाएँगे और इसके कारण भी ब्लैडर जो है वेजाइना से बल्ज आउट हो सकता है। उसके बाद ओबेसिटी, यहाँ पे कोई ओबेसिटी के कारण भी ये हो सकता है।
हिस्टेक्टोमी हिस्टेक्टोमी मतलब यूट्रस रिमूव मतलब अगर यूट्रस रिमूव करेंगे तो वहाँ पे तो खाली स्पेस होगा ही, और खाली स्पेस होने के कारण भी वहाँ के ब्लाडर के आसपास के जो मसल्स है, लिगामेंट्स है, वो भी वीक पड़ जाएँगे, जिसके कारण से भी हो सकता है। क्रोनिक कंस्टिपेशन क्रोनिक कंस्टिपेशन के कारण अगर ज़्यादा टाइम ये स्टूल पास नहीं हो पा रहा है, इस अगर प्रेस पड़ता है तो इसके कारण भी वहाँ के मसल्स और लिगामेंट जो हैं वो लूज़ हो जाएँगे। प्रोलॉन्ग कपिंग, अगर ज़्यादा टाइम तक कफ होने के कारण, खांसी होने के कारण भी ये हो सकता है। खांसी होने के कारण क्यों होगा लॉन्ग टाइम तक? तो अगर हम खांसते हैं तो उसमें भी तो हमारा प्रेशर लगता है, मतलब थोड़ा ये दम लगाकर मतलब होता है ना, इसलिए वहाँ के मसल्स जो है लूज़ हो जाएँगे। एज ओवर फोर्टीन ईयर्स, जिसका एज ओवर मतलब फोर्टीन ईयर्स से ज़्यादा होगा तो वो ऐसे ही जो बूढ़े आदमी है उनका मसल्स जो होते हैं लूज होता है, इसके कारण से भी होता है। पेल्विक फ्लोर ट्रॉमा, अगर पेल्विक फ्लोर पर ट्रॉमा हो जाएगा उसके कारण भी ये हो सकता है। ओस्ट्रोजन लेवल डिक्रीज हो जाना, एस्ट्रोजन लेवल डिक्रीज हो जाने का मतलब क्या होगा, जैसे मतलब जो जो व्यक्ति जो मतलब लेडीज़ जो होती हैं वो जब उनका फोर्टीन ईयर्स ज़्यादा होता है तो उस टाइम उनका क्या होगा, एस्ट्रोजन लेवल जो है वो डिक्रीज होने लगता है। जब डिक्रीज होगा तो फिर उसके कारण भी वे मसल्स जो है वीक पड़ने लगते हैं, इसके कारण भी cystocele हो सकता है। उसके बाद हम लोग देखेंगे symptoms, bulging level, vagina opening. Bulging देर जो क्या है वो वेजाइना वेजाइना ओपनिंग के बाहर आ जाएगा। यूटीआई, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हो सकता है, pain in lower back, back pain pain भी हो सकता है। Bladder out of vagina, bladder जो है वेजाइना के बाहर हो सकता है। एस्ट्रोजन लेवल डिक्रीज हो जाना, एस्ट्रोजन लेवल डिक्रीज हो जाने के मतलब हुआ एस्ट्रोजन लेवल जब होता है ये फोर्टीन ईयर्स के बाद वो क्या होता है, वो डिक्रीज़ होने लगता है, जिसके कारण भी वो मसल्स लिगामेंट जो है वो वीक पड़ जाते हैं, इस कारण से cystocele हो सकता है। उसके बाद हम देखेंगे symptoms, bulging there vagina opening, ये जो बल्जिंग होगा वो वेजाइना ओपनिंग तक हो जाएगा। यूटीआई, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हो सकता है, pain in lower back, back में लोअर बैक जो लोअर होगा, लोअर एरिया होगा उसमें पेन भी हो सकता है। Bladder out of vagina, vagina के बाहर ब्लाडर चलाएगा। Treat a chronic cough and constipation, मतलब उसको लंबे टाइम तक का क्रोनिक कफ है या कॉन्स्टिपेशन है तो उसको बोलेंगे पहले उसको ट्रीट करवाइए। ईटिंग हाई फाइबर डाइट, उसको फाइबर हाई डाइट करने के लिए बोलेंगे। उसके बाद ट्रीटमेंट में वेट लॉस, उसको वेट लॉस करने के लिए, वेट लॉस करने के लिए भी बोला जाएगा। E R T, estrogen replacement therapy देंगे। एस्ट्रोजन रिप्लेसमेंट थेरेपी क्यों देंगे? क्योंकि उसका एस्ट्रोजन लेवल डिक्रीज हो जा रहा था ना, इसलिए उसको हम लोग ई आर टी देंगे। रेगुलर एक्सरसाइज, केवल।
उसको ई आर टी देंगे। ई आर टी का मतलब एस्ट्रोजन रिप्लेसमेंट थेरेपी। उसको एस्ट्रोजन रिप्लेसमेंट थेरेपी क्यों देंगे? क्योंकि उसका एस्ट्रोजन लेवल जो हो रहा था डिक्रीज हो जा रहा था, इसलिए उसको हम ई आर टी देंगे। उसके बाद रेगुलर एक्सरसाइज, केगल एक्सरसाइज। केगल एक्सरसाइज कितने देर के लिए देंगे उसको? पाँच से दस मिनट के लिए बोलेंगे कि उसको केगल एक्सरसाइज डेली उसको करना पड़ेगा। और उसके बाद से पिसरिज्म होल्ड, पिसरिज्म होल्ड जो क्या होता है, एक सर्जिकल होल्ड टाइप का होता है, क्योंकि वो क्या करेगा उसको हम लोग एक ट्यूब लाइक होता है तो उसको हम वेजाइना के थ्रू अंदर ब्लैडर तक डालेंगे, क्योंकि उस ब्लैडर तक डालेंगे तो वहाँ पे मसल्स और लिगामेंट को क्या करेगा वो होल्ड करके रखेगा। होल्ड करके रखेगा तो वो ब्लैडर जो है वेजाइना के थ्रू बल्ज आउट नहीं होगा। Thank you.